तो जिस तरह से आपको पता है कि ADO.NET की लेक्चर सीरीज के अंदर हम यहाँ पे CRUD ऑपरेशंस परफॉर्म कर रहे हैं ASP.NET MVC application के अंदर, और ये है आज का हमारा पार्ट नंबर 13, ठीक है। और इसके अंदर आज हम देखने वाले हैं delete data from database table, ठीक है। पिछले लेक्चर्स के अंदर हमने CRUD ऑपरेशंस परफॉर्म किए हैं, जिसमें से हमने डेटा को रीड करना देखा, उसके बाद डेटा इंसर्ट किस तरह से कर सकते हैं अपने डेटाबेस टेबल में वो देखा, और अपडेट किस तरह से करते हैं ये हमने देखा, ठीक है। तो आज हमारी CRUD ऑपरेशंस की ये लास्ट वीडियो है, ठीक है। इसके अंदर हम देखेंगे कि किस तरह से हम डेटा को डिलीट कर सकते हैं यूजर की परमिशन के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो अगर किसी ने इस लेक्चर से पहले जो हमारी प्रीवियस 3 लेक्चर्स हैं अगर वो नहीं देखे तो आप हमारी प्लेलिस्ट के अंदर से पहले वो 3 वीडियोस देख लें, उसके बाद आप इस लेक्चर के ऊपर आएंगे तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। तो मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद आदिल और हम अब स्टार्ट करते हैं अपना लेक्चर। तो इस लेक्चर के अंदर भी हमारे पास कुछ स्टेप्स हैं। सबसे पहला स्टेप क्या है, create a stored procedure for delete operations, ठीक है। जिस तरह से आपको पता है पिछले लेक्चर्स के अंदर हमने इंसर्ट, अपडेट और रीड का काम किया है, तो उसके लिए भी हमने क्या किया था, अपने एसक्यूएल सर्वर डेटाबेस के अंदर एक स्टोर्ड प्रोसीजर क्रिएट किया था। तो आज जो हम डिलीट ऑपरेशन करेंगे उसके लिए भी मैं एक स्टोर्ड प्रोसीजर बनाऊंगा। तो मैं आ जाता हूं अपने एसक्यूएल सर्वर मैनेजमेंट स्टूडियो में, ठीक है। तो देखो ये आपको नजर आ रहा होगा, ठीक है, ये स्टोर्ड प्रोसीजर हमने लास्ट लेक्चर के अंदर बनाया था, एसपी अपडेट एम्प्लॉय, ठीक है। इसी को मैं कॉपी करता हूँ और कॉपी करने के बाद मैं यहाँ पे आता हूँ, ठीक है, नीचे हम इसको पेस्ट करते हैं और इसको अब मैं रीनेम करूंगा, ठीक है। इसको मैं रीनेम करके मैं इसका नाम रख देता हूं एसपी डिलीट एम्प्लॉय, ठीक है। और इसके अंदर अब कितने इनपुट पैरामीटर्स आएंगे, इसके अंदर सिर्फ एक ही इनपुट पैरामीटर आएगा और वो कौन सा होगा, आईडी, ठीक है। क्योंकि जब भी हम अपडेट करते हैं या डिलीट करते हैं तो हम आईडी को यूज करते हैं, तो डिलीट में हम सिर्फ क्या करेंगे, सिर्फ आईडी पैरामीटर को यूज करके हम अपना डेटा डिलीट करवाएंगे एम्प्लॉय टीबीएल में से, ठीक है। तो देखो बिगिन एंड के अंदर ये जो अपडेट की क्यूरी है, ठीक है, इसको मैं यहाँ से हटा दूंगा, ठीक है। और मुझे यहाँ पे जस्ट क्या लिखना है, मैं यहाँ पे लिखूंगा डिलीट फ्रॉम एम्प्लॉय टीबीएल, ठीक है, where ID is equal to, और उसको आईडी कहाँ से मिलेगी, इस आईडी के इनपुट पैरामीटर में से, ठीक है। मतलब जब भी मैं ये स्टोर्ड प्रोसीजर एग्जीक्यूट करूंगा तो हमसे एक पैरामीटर आईडी एक्सेप्ट करेगा, ठीक है, और उसी आईडी पैरामीटर के थ्रू वो डेटा मैं अपने एम्प्लॉय टीबीएल से डिलीट करवा दूंगा, वो रो डिलीट करवा दूंगा, ठीक है। तो अब इस स्टोर्ड प्रोसीजर को मैं सिलेक्ट करता हूं और एग्जीक्यूट करते हैं, इसको क्रिएट करते हैं, ठीक है। देखो क्रिएट हो गया, मतलब बिल्कुल सही तरह से यहाँ पे क्रिएट हो गया। तो अगर मैं अभी आपको इस स्टोर्ड प्रोसीजर को चेक करके दिखाऊं कि ये सही बना या नहीं बना, तो अभी अगर मैं आपको अपने टेबल का डेटा दिखाऊं, ठीक है, मैं ये वाली क्यूरी एग्जीक्यूट करता हूं, select all from employee TBL, execute करते हैं, तो देखो ये आपको डेटा नजर आ रहा है, ठीक है। मैं इसको थोड़ा सा ऊपर कर लेता हूँ, ठीक है। ये देखो ये हमारे पास तकरीबन इस वक्त 15 रोज हमारे इस टेबल के अंदर मौजूद है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो यहाँ पे जो हमारे पास 13 रो के ऊपर 13 आईडी के ऊपर एक स्टूडेंट है, एक एम्प्लॉय है अनस, ठीक है, इसको हम डिलीट करते हैं, ठीक है। तो देखो मैं यहाँ पे आता हूँ, ये जो स्टोर्ड प्रोसीजर हमने बनाया है, ठीक है, जिसका नाम रखा है एसपी डिलीट एम्प्लॉय, इसको मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ, ठीक है, इसको हम एग्जीक्यूट करते हैं, एग्जीक्यूट, और स्टोर्ड प्रोसीजर का नाम है ये। और अब देखो आईडी मैं पास करता हूँ थर्टीन, थर्टीन आईडी किसकी है, अनस की है, ठीक है। तो अब इसको सिलेक्ट करते हैं और एग्जीक्यूट करते हैं, ठीक है। देखो क्या मैसेज आ रहा है, वन रो अफेक्टेड, ठीक है। और अगर मैं आपको दोबारा से ये टेबल दिखाऊं, select all from employee TBL करते हैं, इसको सिलेक्ट करते हैं, एग्जीक्यूट करते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखो, अब यहाँ पे देखो वो अनस जो था वो हमारे पास डिलीट हो चुका है, ठीक है। टेन के बाद डायरेक्ट कौन सी आईडी आ रही है, फोर्टीन आईडी आ रही है, ठीक है। तो मतलब ये वाला जो स्टोर्ड प्रोसीजर है ये बिल्कुल परफेक्ट तरीके से काम कर रहा है, ठीक है। अब इसी को हमने यूज करना है, तो नेक्स्ट स्टेप की तरफ चलते हैं, ठीक है। देखो अब step number two, step number two के अंदर क्या करना है, create a method for delete operation in employee context model class. मतलब वो जो हमने एम्प्लॉय कंटेक्स्ट क्लास बनाई हुई है ना, डीबी कंटेक्स्ट, जिसके अंदर हम सारी अपने सारे स्टोर्ड प्रोसीजर्स को एग्जीक्यूट कर रहे हैं, ठीक है। तो उसी के अंदर अब मुझे डिलीट ऑपरेशन के लिए भी एक मेथड क्रिएट करना है। तो मैं यहाँ पे आता हूँ, अपने विजुअल स्टूडियो में चलते हैं, ठीक है। यहाँ पे आके मैं इसको स्टॉप करता हूँ, ठीक है। एम्प्लॉय डीबी कंटेक्स्ट के अंदर चलते हैं और यहाँ पे देखो ये अपडेट एम्प्लॉय आपको यहाँ पे नजर आ रहा होगा, ठीक है। मेथड इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है। ये पूरा मेथड मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ, इसको इसी के नीचे मैं पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। और अब इसका नाम मैं चेंज कर देता हूँ क्योंकि इस नाम से मेथड पहले बना हुआ है इसलिए एरर आ रहा है, ठीक है। मैं यहाँ पे कहता हूँ डिलीट एम्प्लॉय, ठीक है। और ये जो है ये अब हमारे पास ये जो मेथड है ये एक पैरामीटर लेगा जो कि आईडी पैरामीटर होगा, सही है। देखो एक इंटीजर पैरामीटर ले रहा है और इसका नाम क्या है, आईडी, ठीक है, क्योंकि आईडी से ही हम डिलीट करवाते हैं। और अब यहाँ पे देखो अब जो मैं स्टोर्ड प्रोसीजर कॉल करूंगा उसका नाम क्या है, उसका नाम है ये एसपी डिलीट एम्प्लॉय। इसको हम यहाँ से कॉपी करते हैं और इसके अंदर मैं पेस्ट कर देता हूँ। और देखो इसके अंदर हमारे पास पैरामीटर सिर्फ एक ही है और वो पैरामीटर कौन सा है, आईडी वाला। तो बाकी के ये जो जितने भी सीएमडी डॉट पैरामीटर्स थे ये मैंने हटा दिया। और जो आईडी का पैरामीटर है इसको डेटा कहां से मिलेगा, आईडी के इस पैरामीटर से जो मैंने इस फंक्शन के अंदर यहाँ पे बनाया है। तो जब ये मेथड आपके पास एग्जीक्यूट होगा, ठीक है, तो इसके अंदर एक स्टोर्ड प्रोसीजर एग्जीक्यूट होगा और इस स्टोर्ड प्रोसीजर के अंदर एक आईडी आईडी पैरामीटर एक्सपेक्टेड है। तो देखो उसको वैल्यू कहां से मिलेगी, जो भी आईडी यहां पर आएगी। अब देखो यहां पर आईडी आएगी कैसे, ठीक है, इसको जरा समझना, ठीक है। तो यहाँ पे आके मैं अपनी एप्लीकेशन को रन करता हूँ और आपको इसका रिजल्ट दिखाता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ये सारा रिकॉर्ड हमारे पास यहाँ पे फैच हो रहा है। तो देखो अगर मैं यहाँ पे आऊँ और मैं यहाँ पे आके ये आपको देखो खालिद का डेटा नजर आ रहा है, ठीक है। इसके आगे जो डिलीट का आपको लिंक नजर आ रहा है, देखो अगर मैं अभी इसके ऊपर क्लिक करता हूं तो देखना क्या होगा। देखो ये होम कंट्रोलर के कौन से एक्शन मेथड के पास जा रहा है, डिलीट के एक्शन मेथड के पास जा रहा है और साथ ही क्या लेके जा रहा है, एक आईडी लेके जा रहा है, ठीक है। मतलब जब भी मैं डिलीट के ऊपर क्लिक करूंगा तो इसकी जो आईडी है वो कहां पे आएगी, वो इस आईडी के पैरामीटर के अंदर स्टोर होगी और उसी आईडी के थ्रू मैं क्या करूंगा, डेटा डिलीट करवा दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे आके मैं इसको स्टॉप करता हूँ, ठीक है। तो देखो यहाँ पे देखो, यहाँ पे मैं डिलीट ऑपरेशन यूज कर रहा हूँ ना, डिलीट भी आपको पता है डीएमएल के अंदर आती है, डेटा मैनिपुलेशन लैंग्वेज के अंदर आती है। तो यहाँ पे देखो ये जो सीएमडी है जिसके अंदर हमारा ये स्टोर्ड प्रोसीजर है, इसके साथ मैं क्या यूज करूंगा, एग्जीक्यूट नॉन क्यूरी, क्योंकि अब मैं डिलीट की क्यूरी एग्जीक्यूट कर रहा हूँ, तो डिलीट की क्यूरी के लिए भी हम एग्जीक्यूट नॉन क्यूरी यूज करते हैं। एग्जीक्यूट नॉन क्यूरी हम कहाँ कहाँ यूज करते हैं, इंसर्ट के लिए, अपडेट के लिए और डिलीट के लिए, ठीक है। तो अगर एक डेटा डिलीट हो गया तो आई के वेरिएबल में क्या जाएगा, वन जाएगा, लेकिन अगर डेटा डिलीट नहीं हुआ तो आई के वेरिएबल में जीरो जाएगा, क्योंकि ये execute non query integer return करता है। तो यहाँ पे देखो नीचे मैंने एक कंडीशन लगाई हुई है, ठीक है, कि भाई अगर आई बड़ा होगा जीरो से, इसका मतलब डेटा डिलीट हो चुका है, तो यहाँ पे क्या रिटर्न कर दो, ट्रू। लेकिन अगर लेकिन अगर डेटा डिलीट नहीं हुआ तो क्या रिटर्न कर दो, फॉल्स रिटर्न कर दो, क्योंकि ये वाला जो फंक्शन है डिलीट एम्प्लॉय, ये बूलियन है इसकी रिटर्न टाइप, तो ये क्या रिटर्न करेगा, या ट्रू रिटर्न करेगा या फॉल्स रिटर्न करेगा, ठीक है। तो ये स्टेप तो हमारा हो गया। अब चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। अब देखो थर्ड स्टेप, अब देखो थर्ड स्टेप में क्या कह रहा है, create a method in controller which displays confirm delete view. अब देखो भाई इसका क्या मतलब है, भाई देखो जब मैं डिलीट के लिंक के ऊपर क्लिक करूंगा ना, जिस तरह मैंने आपको यहाँ पे दिखाया, बैक जाता हूं मैं, ठीक है। देखो जिस तरह मैंने बताया जब मैं डिलीट के ऊपर क्लिक करूंगा तो क्या होना चाहिए, एक कंफर्म व्यू ओपन होना चाहिए। मतलब मतलब जब मैं डिलीट पे क्लिक करूंगा तो एक कंफर्मेशन के लिए एक व्यू आ जाए हमारे पास और उसके अंदर हमसे पूछे कि भाई आप डिलीट करना चाहते हो या नहीं चाहते हो, क्योंकि अक्सर ऐसा भी तो हो सकता है कि डिलीट के लिंक पे गलती से क्लिक हो जाए। तो हम क्या करेंगे, उसको एक कंफर्मेशन का व्यू डिस्प्ले करवाएंगे। वहां पे जाके जब वो डिलीट के ऊपर क्लिक करेगा उसके बाद ही डेटा परमानेंटली डिलीट होगा, ठीक है। तो देखो मैं यहाँ पे आता हूँ, मैंने क्या बताया, जिस तरह जब मैं डिलीट के ऊपर क्लिक करूंगा तो ये कहाँ जाएगा, एक डिलीट के फंक्शन के ऊपर जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आता हूं मैं अपने कंट्रोलर के अंदर, ठीक है, और यहाँ पे मैं आ, ये डेटा यहाँ से कॉपी करता हूँ, ठीक है, जो एडिट वाला है इसको मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ और नीचे आते हैं, ठीक है। यहाँ पे आके मैं इसको पेस्ट करता हूँ और देखो इसका मैं नाम रखूंगा डिलीट, ठीक है। मतलब जब मैं डिलीट के लिंक पे क्लिक करूंगा तो ये वाला फंक्शन चलेगा और जो भी आईडी है जिसको मैं डिलीट करना चाह रहा हूँ वो आईडी यहाँ पे आके स्टोर हो जाएगी। और देखो अब मैं यहाँ पे वही काम करूंगा, ठीक है। देखो मैं क्या करूंगा, मैंने यहाँ पे देखो गेट एम्प्लॉइज का मेथड यहाँ पे कॉल किया है। गेट एम्प्लॉइज का मेथड कौन सी क्लास में मैंने बनाया था, एम्प्लॉय डीबी कंटेक्स्ट में बनाया था। और गेट एम्प्लॉइज क्या कर रहा था, हमारे एम्प्लॉय टीबीएल का सारा डेटा, मतलब select all from employee TBL कर रहा था। तो मैं यहाँ पे क्या कह रहा हूँ कि भाई जो भी आईडी मुझे यहाँ पे डिलीट करनी है उसको फाइंड करो, उसको फाइंड करो कि क्या वो हमारे एम्प्लॉइज के अंदर मौजूद है। अगर वो मौजूद है, ठीक है, अगर वो आईडी मौजूद है तो उस एम्प्लॉय की जो पूरी रो है वो आप कहाँ पास कर दो, रो के वेरिएबल के अंदर पास कर दो, और ये रो का वेरिएबल मैं अपने कंफर्मेशन वाले व्यू में डिस्प्ले करवाऊंगा, ठीक है। तो अब कंफर्मेशन वाला व्यू कैसे बनाओगे आप, देखो आपने delete के ऊपर यहाँ पे क्लिक करना है, राइट क्लिक करना है, ऐड व्यू के ऊपर जाना है, और यहाँ पे देखो अब आपने यहाँ पे टेम्पलेट सेलेक्ट करनी है delete, ठीक है। देखो delete नजर आ रही है, आपने ये टेम्पलेट सेलेक्ट करनी है, यही आपको एक delete का confirmation view, confirmation page display करवाएगा, ठीक है। फिर यहाँ से आके एम्प्लॉय आपने सेलेक्ट करना है क्योंकि ये आपकी मॉडल क्लास है, और यहाँ पे ऐड के ऊपर क्लिक करना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे आपको ये एक मैसेज नजर आ रहा होगा एच थ्री के अंदर, are you sure you want to delete this data, और जो डेटा आप delete करना चाह रहे हो वो नीचे आपको नजर आएगा, और नीचे एक बटन भी आपको नजर आएगा, मैं आपको दिखा देता हूँ। नीचे देखो आपको एक बटन भी नजर आएगा, ये देखो ये आपको नजर आ रहा है, ये एक बटन है, ठीक है, delete बटन है। आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो डेटा delete हो जाएगा, लेकिन अगर आपको delete नहीं करना तो आप वापस यहाँ पे देखो एक लिंक आपको नजर आएगा बैक टू लिस्ट, आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो दोबारा आपको वो इंडेक्स के पेज पे ले जाएगा जहां पे सारा डेटा शो हो रहा है, ठीक है। तो अगर मैं इसको रन करके दिखाऊं, मैं अपना होम कंट्रोलर यहाँ पे आके रन करता हूँ, ठीक है। देखो आपको ये इंडेक्स का पेज नजर आ रहा है। अब फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे देखो खालिद है, खालिद वाली थर्ड रो है, इसके आगे मैं delete पे क्लिक करता हूँ तो ये देखो ये आपको वो delete का कंफर्मेशन व्यू डिस्प्ले करवा रहा है, ठीक है। और यहाँ पे मैसेज क्या आ रहा है, are you sure you want to delete this data, कौन सा डेटा, ये जो यहाँ पे शो हो रहा है। तो देखो अगर मैं delete के ऊपर क्लिक करूंगा तो ये वाला जो डेटा है खालिद का डेटा, ये एक और delete के मेथड के पास जाएगा और वहां पे हम delete का सारा काम करेंगे। लेकिन अगर आप बैक टू लिस्ट करोगे तो डेटा delete नहीं होगा और ये वापस आपको कहाँ ले जाएगा, आपके इंडेक्स के व्यू पे ले जाएगा, ठीक है। मतलब देखो अगर मैं यहाँ पे आके delete पे क्लिक करता हूँ, ठीक है, अब जब delete के ऊपर क्लिक करूंगा ना तो दोबारा delete का ही फंक्शन चलेगा, लेकिन कौन सा, पोस्ट वर्जन, ठीक है। तो देखो मैं यहाँ पे आता हूँ, इसको मैं स्टॉप करता हूँ, ठीक है, और अब यहाँ पे ये जो delete है, ठीक है, इसी का मुझे अब H T T P post version बनाना है, क्योंकि जब मैं बटन पे क्लिक करूंगा तो ये वाला आपके पास मेथड चलेगा जिसके अंदर क्या लिखा हुआ होगा, एच टी टी पी पोस्ट, ठीक है, जिसके ऊपर ये लिखा हुआ होगा। और यहाँ पे मैं कह रहा हूँ एक तो आईडी इसके अंदर पैरामीटर होगा और दूसरा मैं यहाँ पे एम्प्लॉय का ये ऑब्जेक्ट बना लेता हूँ ईएमपी, ठीक है। और अब इसके अंदर देखो, इसके अंदर मुझे क्या करना है, यहाँ पे ये जो डेटा है इसको मैं यहाँ से हटा देता हूँ, ठीक है, इसको हम पेस्ट करते हैं। और देखो यहाँ पे ना मैं कुछ डेटा कॉपी पेस्ट करूंगा, वो डेटा कहाँ से कॉपी पेस्ट करता हूँ, देखो मैं यहाँ पे आता हूँ एडिट वाले ये जो मेथड एक्शन मेथड, इसके अंदर मैं ये डेटा कॉपी करता हूँ, नीचे आते हैं, ठीक है, और delete के अंदर मैं यहाँ पे इसको पेस्ट करता हूँ, ठीक है। और देखो अब यहाँ पे जो मैं मेथड कॉल करूंगा, ठीक है, वो कौन सा होगा, delete वाला होगा, ठीक है, delete एम्प्लॉय, ठीक है। और देखो ये जो delete एम्प्लॉय है ना, मैं आपको दिखाता हूँ, ये delete एम्प्लॉय अपने पास एक आईडी एक्सेप्ट करता है, मतलब आईडी पैरामीटर, ठीक है। तो वो आईडी पैरामीटर कहाँ से आएगा, यहाँ से आएगा, ठीक है। तो देखो मैं यहाँ से आके ये हटा देता हूँ और मैं यहाँ पे आईडी पास कर देता हूँ, क्योंकि जब मैं delete के बटन के ऊपर क्लिक करूंगा, मतलब जब मैं कंफर्मेशन व्यू के अंदर delete के बटन पे क्लिक करूंगा तो उसकी आईडी, उस एम्प्लॉय की आईडी यहाँ पे आ जाएगी और वो आईडी मैं अपने इस delete एम्प्लॉय के मेथड को पास कर रहा हूँ और delete एम्प्लॉय वाला जो मेथड है वो इस आईडी को एक्सेप्ट कर रहा है और फिर क्या कर रहा है, उस आईडी से वो डेटा delete करवा रहा है हमारे एम्प्लॉय टीबीएल के अंदर से। और ये सारा काम मैंने किस में किया था, एसपी delete एम्प्लॉय, मतलब स्टोर्ड प्रोसीजर के अंदर किया था, ठीक है। तो देखो अब मैं यहाँ पे क्या कह रहा हूँ कि अगर डेटा delete हो गया है, ठीक है, तो इस चेक वेरिएबल में ट्रू जाएगा, अगर डेटा delete नहीं हुआ तो इस चेक वेरिएबल के अंदर फॉल्स जाएगा। तो मैं कह रहा हूँ कि भाई अगर चेक के अंदर ट्रू है, मतलब अगर डेटा delete हो गया है तो क्या मैसेज डिस्प्ले करवाओ। देखो मैं यहाँ पे टेम्प डेटा चेंज कर देता हूँ, मैं यहाँ पे कहता हूँ delete मैसेज, ठीक है, delete मैसेज, और यहाँ पे मैं मैसेज पास कर दूंगा data has been deleted successfully. और यहाँ पे इसको हटा देता हूँ मॉडल स्टेट, क्योंकि इसकी जरूरत नहीं है, क्योंकि अभी हम फॉर्म के अंदर वैलिडेशन वगैरह का काम नहीं कर रहे। तो देखो जैसे ही डेटा delete होगा ये वापस कहाँ पे रीडायरेक्ट हो जाएगा, इंडेक्स के व्यू में, मतलब जहाँ पे सारा डेटा शो हो रहा है, ठीक है। तो अब वहां पे भी मुझे इस टाइम डेटा को एक्सेस करना है, किस तरह से, जिस तरह मैंने इंसर्ट और अपडेट के वक्त किया था, ठीक है। देखो आपको नजर आ रहा है इंसर्ट और अपडेट के टेम्प डेटा है यहाँ पे, जिसके अंदर मैंने अलर्ट मैसेज डिस्प्ले करवाया हुआ है, ठीक है। तो मैं इसको यहाँ से कॉपी करता हूँ, नीचे मैं पेस्ट करता हूँ और यहाँ पे आके मैं अपडेट मैसेज की जगह यहाँ पे कह देता हूँ delete मैसेज, ठीक है। मतलब अगर delete मैसेज हमारे पास ये वाला टेम्प डेटा अगर नल नहीं है, ठीक है, तो इसका मैसेज आप इस सक्सेस अलर्ट के अंदर यहाँ पे यहाँ पे delete मैसेज क्या कर दो, आप शो कर दो, ठीक है। क्योंकि जब मैं delete करूंगा तो मैं रीडायरेक्ट होके कहाँ पे आ जाऊंगा, इसी पेज के ऊपर आ जाऊंगा और इसी पेज में मैं चेक कर रहा हूँ कि अगर टेम्प डेटा नल नहीं है, ठीक है, तो क्या करो, टेम्प डेटा का जो भी मैसेज है वो इस बूटस्ट्रैप के अलर्ट के अंदर शो करवा दो, ठीक है। तो अब यहाँ पे आके रन करते हैं और इसका रिजल्ट देखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे आपको डेटा नजर आ रहा है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे देखो हमारे पास टेन नंबर पे एक एम्प्लॉय है नायला, ठीक है। इसको मैं यहाँ पे delete के ऊपर क्लिक करता हूँ तो देखो कहाँ पे चले गए हम, कंफर्म पेज पे चले गए जहाँ पे सारा डेटा वो दिखा रहा है। और अब देखो मैं यहाँ पे delete के ऊपर क्लिक करता हूँ तो जैसे ही मैं delete के ऊपर क्लिक करूंगा तो यहाँ पे देखो टॉप पे मैसेज क्या आ रहा है, data has been deleted successfully. और यहाँ पे देखो, ठीक है, टेन आईडी के ऊपर जो हमारे पास नायला का रिकॉर्ड था वो क्या हो चुका है, delete हो चुका है, ठीक है। तो यहाँ पे आपके आप इसको क्लोज कर सकते हो इस अलर्ट मैसेज को। अच्छा अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे हमारे पास एक और लिंक भी मौजूद है जिसका नाम है डिटेल्स। अब देखो डिटेल्स के अंदर क्या होता है, सिर्फ इस रो का, इस एम्प्लॉय का सारा रिकॉर्ड आपको शो होता है, ठीक है। फॉर एग्जांपल हम एक काम करते हैं, मैं कहता हूं कि भाई ये जो मेरा टेबल है ना, ठीक है, इसके अंदर आईडी वाला कॉलम शो ना हो और मैं कहता हूं सैलरी वाला कॉलम शो ना हो, ठीक है। आईडी और सैलरी वाला कॉलम कहाँ पे शो होगा, जब मैं डिटेल्स पे क्लिक करूंगा, क्योंकि डिटेल्स पे जब हम क्लिक करते हैं तो एम्प्लॉय की मोर डिटेल्स शो होती हैं, ठीक है, ये इसका कॉन्सेप्ट होता है, ठीक है। तो देखो मैं यहाँ पे आता हूँ, तो देखो अगर मैं आपको यहाँ पे डिटेल्स पे क्लिक करके दिखाऊं, ठीक है, तो ऊपर देखो ये कहाँ जा रहा है, ये डिटेल्स के एक एक्शन मेथड के पास जा रहा है, जो कि कहाँ पे बनाना है हमने, होम कंट्रोलर में, और क्या लेके जा रहा है, एक आईडी लेके जा रहा है उसी एम्प्लॉय की, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, देखो मैं यहाँ पे आता हूँ, इसको हम क्लोज करते हैं, स्टॉप कर दिया मैंने, और अब मैं जाता हूँ अपने इंडेक्स के यहाँ पे, और देखो मैं यहाँ पे कहता हूँ कि भाई मुझे फॉर एग्जाम्पल आईडी यहाँ पे नहीं दिखानी, ठीक है। देखो ये जो आईडी का टीएच है, हेडिंग है, ये मैं हटा देता हूँ, और मैं कहता हूँ जो सैलरी का टीएच है इसको भी मैं यहाँ से हटा देता हूँ, और नीचे आते हैं फॉर ईच लूप में, देखो ये जो मैं कह रहा हूँ कि आईडी का टीडी यहाँ पे शो हो रहा है, इसको भी मैं हटा देता हूँ। फिर फॉर ईच लूप के अंदर ये जो दूसरा टीडी है सैलरी वाला, ठीक है, इसको भी मैं यहाँ से हटा देता हूँ, ठीक है। तो ये सारा हटा दिया मैंने, सही है। और अब मैं यहाँ पे कहता हूँ, मैं होम कंट्रोलर के अंदर जाता हूँ, ठीक है, और अब यहाँ पे मैं एक व्यू बनाऊंगा जिसका मैं नाम रखूंगा डिटेल्स, ठीक है। तो मैं इसको यहाँ से कॉपी करता हूँ डिलीट वाले को, और इसके ऊपर ही मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है, और इसका नाम मैं यहाँ पे रखूंगा डिटेल्स, ठीक है। और डिटेल्स मतलब जिस एम्प्लॉय के आगे मैं डिटेल्स के लिंक के ऊपर क्लिक करूंगा उसकी आईडी यहाँ पे आ जाएगी, ठीक है, और उसी आईडी को मैं फाइंड करवाऊंगा कि वो हमारे गेट एम्प्लॉइज के अंदर है, मतलब एम्प्लॉय के टेबल में है, अगर है तो उसकी पूरी रो आप यहाँ पे पास कर दो और वो रो मैं अपने डिटेल्स के व्यू में डिस्प्ले करवा दूंगा। तो अब मुझे इसके साथ अपने इस एक्शन मेथड के साथ एक डिटेल्स का व्यू ऐड करना है, इसके ऊपर राइट क्लिक करो, ऐड व्यू के ऊपर जाओ, ठीक है, डिटेल्स, और यहाँ पे आके देखो मैं टेम्पलेट यूज करूंगा डिटेल्स, ठीक है, और हमारी मॉडल क्लास कौन सी है, एम्प्लॉय, इसको सिलेक्ट करो और यहाँ पे आके ऐड के ऊपर मैं क्लिक करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे देखो, सही है, यहाँ पे देखो सारा डेटा यहाँ पे शो हो रहा है आपको, ठीक है। अब डेटा किस तरह से शो होता है पहले मैं इसको रन करके दिखाता हूँ, फिर आपको इसका रिजल्ट नजर आएगा। इसको गूगल क्रोम पे रन करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ये इंडेक्स का आपको व्यू नजर आ रहा है। अब यहाँ पे एक चीज नोटिस करो, आईडी वाला कॉलम भी नहीं है और यहाँ पे देखो सैलरी वाला कॉलम भी आपको नजर नहीं आ रहा, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पे आता हूँ, फॉर एग्जाम्पल असद के आगे डिटेल्स के ऊपर क्लिक करता हूँ, ठीक है। तो देखो जैसे डिटेल्स के ऊपर क्लिक किया, अब यहाँ पे देखो, अब यहाँ पे आपको उसकी सैलरी शो हो रही है, ठीक है। लेकिन आप एक चीज नोटिस करो, अभी भी असद की आईडी यहाँ पे भी शो नहीं हो रही, ठीक है। तो इसकी आईडी देखने के लिए हम क्या करते हैं, देखो मैं अपने इसी डिटेल्स वाले व्यू में आता हूँ, ठीक है, और यहाँ पे आके ये देखो, यहाँ पे आके टॉप पे चलते हैं सबसे। अब देखो नेम के अंदर एक डीटी का टैग है और ये डीडी का टैग है, इन दोनों को मुझे कॉपी करना है और इसके ऊपर मैं यहाँ पे पेस्ट करता हूँ। और यहाँ पे अब मैं कहता हूँ कि भाई डिस्क्रिप्शन टाइटल के अंदर मॉडल आईडी शो होगी और डिस्क्रिप्शन ये जो है यहाँ पे इसके अंदर मॉडल आईडी शो होनी चाहिए, ठीक है। तो देखो अब मैं यहाँ पे आता हूँ और पीछे चलते हैं, ठीक है, इसको हम एक दफा रिफ्रेश कर लेते हैं।
ठीक है। और अब फॉर एग्जाम्पल असद का डेटा है, इसके आगे डिटेल्स पे जाता हूँ तो अब यहाँ पे देखो असद की सैलरी भी शो हो रही है और यहाँ पे उसकी आईडी भी शो हो रही है, ठीक है। तो अगर आपने बैक टू लिस्ट जाना है, बैक टू लिस्ट करोगे तो दोबारा ये कहाँ जाएगा, आपके इंडेक्स के पेज पे। और अगर आप डिटेल्स के अंदर जाके और यहीं से अगर आप डेटा एडिट करना चाह रहे हो तो देखो एडिट का लिंक है, आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो देखो ये कहाँ पे आ जाएगा, ये एडिट के फॉर्म में आ जाएगा और यहाँ से आके आप अपना डेटा एडिट कर सकते हो, ठीक है। तो अब हमने अपनी एक CRUD एप्लीकेशन कंप्लीट कर ली है। तो अगर मैं यहाँ पे आऊं और जितने भी ऑपरेशन हमने इस एप्लीकेशन में परफॉर्म किए हैं उसको दोबारा मैं रिपीट करता हूँ। देखो मैं सबसे पहले क्रिएट न्यू पे जाता हूँ और मैं यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल ऐड करता हूँ सुमेरा, यहाँ पे मैं ऐड करता हूँ, ठीक है। सुमेरा का जेंडर मैं यहाँ पे फीमेल, ठीक है, एज मैं यहाँ पे कहता हूँ 26, सैलरी मैं यहाँ पे कह देता हूँ 22,000, सिटी मैं यहाँ पे कर देता हूँ फॉर एग्जाम्पल कराची, और यहाँ पे आके मैं क्रिएट के ऊपर क्लिक करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे देखो क्या मैसेज शो हो रहा है, data has been inserted successfully. और सबसे लास्ट में देखो सुमेरा का रिकॉर्ड यहाँ पे आ चुका है, ठीक है। तो अगर सुमेरा का रिकॉर्ड मैं यहाँ पे अपडेट करने की कोशिश करता हूँ, देखो एडिट के ऊपर क्लिक करता हूँ, ठीक है, और यहाँ पे आके मैं एज सुमेरा की कर देता हूँ 28, ठीक है, और सैलरी मैं यहाँ पे कर देता हूँ 25,000, और सिटी में यहाँ पे चेंज कर देता हूँ, सिटी में कर देता हूँ फॉर एग्जाम्पल हैदराबाद, ठीक है। और अब सेव के ऊपर क्लिक करता हूँ तो देखो क्या मैसेज आ रहा है, data has been updated successfully. और सुमेरा का आप डेटा यहाँ पे देखो हैदराबाद हो चुका है, एज हो चुकी है, और सैलरी हमें कैसे शो होगी जब मैं डिटेल्स में जाऊंगा, ठीक है। डिटेल्स में जाओ तो देखो सैलरी यहाँ पे क्या शो हो रही है, 25,000, ठीक है। तो बैक टू लिस्ट जाते हैं और अब अगर मुझे डेटा डिलीट करना है, ठीक है, ये सुमेरा का डेटा है ना, मैं इसी को डिलीट करता हूँ। डिलीट के लिंक के ऊपर क्लिक करते हैं तो देखो यहाँ पे आ गया डिलीट के कंफर्मेशन व्यू में, और यहाँ पे आके अब मैं डिलीट के ऊपर क्लिक करता हूँ तो देखो जैसे डिलीट के ऊपर मैंने क्लिक किया, देखो क्या मैसेज आ रहा है, data has been deleted successfully, ठीक है। तो इस तरह से हमने अपनी ये CRUD एप्लीकेशन पूरी कंप्लीट यहाँ पे कर ली है, बिल्कुल सक्सेसफुल तरीके से, कोई एरर वगैरह इसमें नहीं है। तो ये था हमारा लेक्चर जिसके अंदर हमने अपनी पूरी CRUD एप्लीकेशन कंप्लीट कर ली है। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो, लेक्चर समझ में आया हो, तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मुझे अपनी दुआओं में याद रखिए। तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर के अंदर, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।